यह देखे गाइस यम्मी टेस्टी एकदम डिलीसियस इस गर्मी आप जरूर इसे बना करें और ट्राए करें और हम पहले ही बताय दे रहे हैं कि आप अगर यह वीडियो देखेंगे न तो बिल्कुल इसकिप नहीं करेंगे पूरा वीडियो देखेंगा बहुत टेस्टी करके तयार करिए जो कि नान पराथा पूरी राइस किसी के साथ भी आप खाना चाहे ना बहुत अच्छे सी जाएगी बहुत टेस्टी जाएगी और बच्चे तो बिल्कुल मांग मांग कर खाएंगे और आपको महना सिर्क पांच मिर्ट की लगनी है हलो एडिवन आपसे का स्वागत है हमारी यूट्यूब चनल चाहे मिस्रा में गाईस तो देख सकते हैं यह हमने ले लिया है कुछ टमाटर जो कि हमने एकदम से रेड रेड वाली टमाटर ले रखे हैं धोके एकदम साफ से पोच लिया है और अच्छे से ले लिया है अब हमें क्या करना है तुल के पोच कर ले लिए टमाटर जो उपर की आंक होती है इसको हमें निकाल देना है तो इस तरह से निकाल देंगे हम देख सकते हैं और इसको हम दो पीस में कट कर लेंगे बराबर बराबर इस तरह से देखिए यह देखिए इस तरह से कट कर तो चलिए देखते हैं चड़ाते हैं अपना पैन इसमें डाल दी हमने 2 स्पून के करीब ऑईल सिर्फ दो स्पून ऑईल से बनकर त्यार हो जाएगा तो देखे ऑईल हो चुका है तो इसमें डाल दीए जीरा तो दिखता है ना उपर तो वह बहुत अच्छा आता है लुक तो और एक मीडियम साइस का प्याज देखे इसमें जो भी चीज़े आप नहीं कहाना चाहते या नहीं है आपके पास उसे स्किप भी कर सकते कोई प्रॉब्लम नहीं है अब इसमें हमने डाल दिया थोड़ी सी हिंग कस्मीरी लाल मिर्च पाउडर देखे टमाटर तो हमारे हैं अब फिर थोड़ा सा और कलर अछ दिखाने के लिए इसमें रैट कलर हमें और डाल दिया हॉँआ हमने चिली फ्लैक्स आप अपने हिसाब से सुआत के नुसार तीखा या कमतिखा कर सकते हैं बच्चों के साब से तो यह देखे अब इसमें हम डाल देंगे और गेनो तो यह हमें भी प्याज को सिर्फ और सिर्फ एक मिनिट भूंडा है ब county सिर्फ एक मिन भूनए के बाद में देखिए आप देखिए कि हम इसमय क्या करते है तो यह हम लगाएंगे अपने एकर के तुमाटर इस तरह से यह देख सकते हैं जिदर हमने कट किया था उसी तरह से हम लगा देंगे देख सकते हैं तो इसी तरह से हम सारी लगा करके लग देंगे यह देख सारी लग चुके हैं अब इसमें हमें कुछ भी एड नहीं करना ना पानी ना भी नमक हम एड करेंगे आगे बताएंगे कि हमे तो तो इस तरह के हम पलटते हुए करेंगे गाइस तो हमारे घर में कोई भूल नहीं पा रहा है मैं आज ही बनाया ऐसे एक्सपेरिमेंट किया क्या मेरे पास इस समय अवेलबल नहीं तो नहीं तो चलो टमाटर रखें कुछ बनाते हैं मगर सच में यह बहुत टेस्टी डिस गर में सबको तो इसलिए हमने सुचा आपके साथ शेयर करते हैं इस रेस्पी को तो इस तरह से मने स्टर कर दिया सारे तमाटरों को और इसको फिर से हम कवर करेंगे ठीक है लिट लगा आगर कि कवर करेंगे जिसे के अच्छे से कुख हो जाए तो यह देखे हमारा को को कोने में सिर्फ और सिर्फ दो मिनट लगे हैं। तो में को चुका ने भूण सकते हैं 2ू मिनट में लने में था हैं को कुख करने में में लगा है था। बहुत ripping लगा अब इसके छिलके तेमाट्रों का तेमाट्रों का छिलका निकल चुका है तो आप हमें क्या करना है इसको पोटैटो मैसर से मैस करेंगे तो यह देख सकते हैं आप शिलके अठा दिए और पोटाइटो मैसर से हमने इसे मैस कर दिया है ठीक है तो इसी तरह से देख सकते हैं बिलकुल टाइम नहीं लगा यह देके मैस हो गया है तो हम er क ostine कि इसे करेंगी है इफी तक नमक नहीं अट राइट करेंगे टेस्थ के हिसाब सब्सक्पाइब तो यह देखें इसी समय पर हम टेस्ट के हिसाब से नमक कर देगी यह रेख सकते हैं अगर आप को ड्राइच जाएए तो ठोड़ा कुछ कर सकते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं अब हम ऐसे ही रखेंगे जिससे कि आप राइस के साथ चापाती के साथ खाएं पराठा के साथ तो बहुत अच्छा जाता है इसलिए हमने ज्यादा को नहीं किया और आप हम इसकी फ्लेम को करेंगे बन यह देखिए हमने फ्लेम को बन कर दी है और चलिए सब करते हैं यह पसंद आया इसका खटा मीठा स्वाथ तो आपको भी अच्छा लगना चाहिए तो आप एक बार बना करके ट्राइ करें देखें कि आपको कैसा लगा अगर हमारी यह रेस्पी आपको पसंद आई हो तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब करें और हमारी प्लीज रिक्वेस्ट अच्छा है कि पूरी की पूरी वीडियो देखें तभी आपको समंग में आएगा और एक बार घर में ट्राइ जरूर करें कि बहुत यम्मी बहुत टेस्टी बनती है तो कमेंट करके जरूर बताएं कि नेक्स डे कौन सी हम आप लों के लिए रेस्पी लेकर आएं बाब बा झाल